हैलो दोस्तों, मेरी आज की कहानी है, अपने लिए दूसरों को दुखी ना करो। एक बार कुछ सिपाहियों ने मोहम्मद साहब का पीछा किया। उस समय उनके साथ केवल एक साथी था। उसने कहा, हजरत, वे समीप आ रहे हैं, अतः हमें सामने की खाई में छिप जाना चाहिए। वे दोनों जब उस खाई के पास पहुँचे तो उन्हें वहाँ एक मकड़ी का जाला दिखाई दिया। वह साथी उसे तोड़ते हुए खाई में घुसने ही वाला था कि मोहम्मद साहब ने उसे रोका और बोले, दोस्त, खुदा के वास्ते इस जाले को ना तोड़ो। बेचारी मकड़ी इस जाले को बनाने में काफ़ी मेहनत की है, अतः इसे तोड़ना ठीक नहीं। किंतु उस मित्र को यह बात जची नहीं। वह बोला, समय कम है और अपनी जान बचाने के लिए इसे तोड़ना ही ठीक है। ऐसे समय पर दया तनिक भी नहीं बरतनी चाहिए। मोहम्मद साहब बोले, तुम्हारा कहना तो ठीक है, किंतु अपनी जान बचाने के लिए दूसरे को दुख देना ठीक नहीं। ऐसे वक्त यदि हम दया ना करें तो कब करें? बात उसको जच गई और वे दोनों उस जाले को तनिक भी धक्का दिए बिना उस जाले के नीचे जा छिपे। सिपाही जल्दी ही वहाँ आए। उस खोह के ऊपर जाला देखकर उन्होंने सोचा कि यदि वे दोनों खोह में घुसे होते तो वह जाला टूट गया होता और वे आगे बढ़ गए।
दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।